नमस्कार दोस्तों, मैं इंजीनियर विशाल गोयल फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं, दिल से स्वागत करता हूं My Engineering Support के एक और शानदार हाउस कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के वीडियो लेक्चर में। दोस्तों, जब भी हमें मकान बनाना या बनवाना होता है तो सबसे पहली और जरूरी रिक्वायरमेंट होती है हमारी पानी, क्योंकि पानी के बिना आप हाउस कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। तो इसके लिए हमें सबसे पहले I mean house construction start करने से पहले बोरिंग करवानी होती है ताकि हमारे पानी की व्यवस्था हो सके, जो आप 100 फीट तक भी करा सकते हैं और 200 फीट तक भी। यह टोटली डिपेंड करता है आपकी लोकेशन पर कि उस जगह पर पानी कितनी गहराई तक है। और जब भी हम पानी के लिए बोरिंग करवाने की सोचते हैं तो बहुत ही कंफ्यूजन में रहते हैं कि इसमें कितना पैसा लग जाएगा। कोई कहता है 200 फीट बोरिंग 60,000 रुपए में हो जाएगी, कोई 1 लाख बताता है। तो क्या सही है और क्या गलत, आज हम इसी पर डिटेल में बात करने वाले हैं, क्योंकि आज मैं एक 200 फीट तक borewell करवाने में लगने वाले पूरे खर्च के बारे में बताने जा रहा हूं। तो जानने के लिए वीडियो में बने रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है आप लोगों के लिए। चलिए ज्यादा समय न खराब करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ आपको मेनली 5 चीजों के बारे में डिटेल में जानकारी दूंगा। नंबर 1, हम बात करेंगे borewell के पॉइंट आइडेंटिफाई करने के बारे में। नंबर 2, हम बात करेंगे सिर्फ borewell की ड्रिलिंग में क्या खर्चा आएगा इसके बारे में। नंबर 3, मैं आपको बताऊंगा कि एक नए borewell के लिए आपको क्या-क्या सामान मीन्स क्या-क्या चीजें खरीदनी होती हैं। नंबर 4, मैं आपको सबसे popular branded submersible pump set के बारे में बताऊंगा जो India में आज सबसे ज्यादा पॉपुलर और बेस्ट है, ताकि इससे आपको बेस्ट Submersible Pump चूज करने में आसानी हो। और नंबर 5, हम देखेंगे एक 200 फीट borewell की टोटल कॉस्ट क्या आएगी। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए वन बाय वन देखते हैं। तो हमारा स्टेप नंबर 1 है borewell के लिए जगह डिसाइड करने का। दोस्तों, borewell के लिए सही जगह का चुनाव करना भी बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि कई बार देखा गया है कि एक ही प्लॉट के किसी जगह पर तो पानी मिल जाता है और किसी जगह पर पानी बिल्कुल नहीं होता। तो इसीलिए borewell करवाने से पहले आपको सही जगह का चुनाव करना बहुत जरूरी है। इसे पता करने के लिए आपको एक सर्टिफाइड जियोलॉजिस्ट को हायर करना पड़ता है, और खासकर तब जब आप अपने खेतों में बोरिंग करवा रहे होते हैं। लेकिन घर में बोरिंग करवाने के लिए आपको स्पेशली जियोलॉजिस्ट को हायर करने की जरूरत नहीं होती। जिन्हें आप बोरिंग का काम दे रहे हैं वे लोग ही आपका बोरिंग पॉइंट आइडेंटिफाई करवा कर दे देते हैं। आप डायरेक्ट उन्हीं से बोलिए अपना बोरिंग पॉइंट आइडेंटिफाई करवाने के लिए, जिसकी एवरेज कॉस्ट आपको 600 रुपए पर एकड़ तक पड़ती है। तो मान लो आपकी जमीन 10 एकड़ है तो इसका टोटल खर्चा 6000 रुपए तक एक जियोलॉजिस्ट ले जाएगा, और नॉर्मल घर की बोरिंग के लिए 2000 से 2500 रुपए तक। आइए अब मैं अपने सेकंड स्टेप की तरफ बढ़ता हूं, जिसमें हम देखेंगे कि सिर्फ 200 फीट तक बोरिंग यानी कि ड्रिलिंग करने का कितना खर्चा आएगा? तो फ्रेंड्स, बोर ड्रिलिंग वालों का रेट फीट के हिसाब से होता है, तो मैं भी आपको फीट के हिसाब से ही बताऊंगा। जैसे कि अगर आपकी 100 फीट तक बोरिंग होगी, उसका वो चार्ज करते हैं लगभग 70 से 80 रुपए फीट। इसके बाद 100 से 200 फीट तक ये चार्ज करते हैं 90 से 100 रुपए फीट, और 200 से 300 फीट तक का ये चार्ज करते हैं अप्रोक्स 100 से 110 रुपए फीट तक। बाकी इन रेट्स में 10 से 20 रुपए का वेरिएशन भी हो सकता है अलग-अलग लोकेशन पर। और इसमें आपको 40 फीट केसिंग लगेगी, जिसका रेट भी लगभग 200 रुपए फीट तक है। तो अगर 200 फीट तक borewell ड्रिलिंग का टोटल कॉस्ट देखें तो पहले 100 फीट तक आपका खर्चा होगा लगभग 8000 रुपए तक। 100 से 200 फीट तक आपका खर्चा होगा 10,000 रुपए तक, और 40 फीट केसिंग आएगी आपकी लगभग 8,000 रुपए की। इसके साथ साथ आप कुछ मिसलेनियस खर्चा ऐड करके चलें 1500 रुपए तक लेबर की चाय नाश्ते के लिए, तो ये कॉस्ट हो जाएगी आपकी अप्रोक्स 27,500 रुपए तक। तो आपका एक 200 फीट तक की सिर्फ बोरिंग का खर्चा होगा 27,500 रुपए तक। थर्ड, मैं आपको बता देता हूं कि एक नए borewell के लिए हमें क्या-क्या इक्विपमेंट रिक्वायर्ड होते हैं। सबसे पहली और इंपॉर्टेंट चीज तो है Submersible मोटर पंप, नीचे से ऊपर पानी खींचने के लिए। सेकंड, हमें लेना होता है एक स्टार्टर बॉक्स इस मोटर को चलाने के लिए। थर्ड, हमें लेने होंगे 20 फीट वाले बोर पाइप। फोर्थ, हमें लगेगी केबल वायर, क्योंकि हमारी बोरिंग 200 फीट है तो हमें 200 फीट ही केबल वायर भी लेनी पड़ेगी। फिफ्थ, हमें जरूरत होगी सर्विस वायर की। अब ये सर्विस वायर क्या होती है? तो फ्रेंड्स, जो वायर हमारी इलेक्ट्रिकल पोल से स्टार्टर बॉक्स तक रहती है उसे हम सर्विस वायर कहते हैं। एक हमें गेट वॉल चाहिए प्लस कुछ क्लिप्स और जीए वायर ले लो। तो ये सभी चीजें हमें खरीदनी है एक नए borewell के लिए। नेक्स्ट, मैं आपको India में आज के समय में जो सबसे पॉपुलर और ब्रांडेड Submersible Pumps हैं उनके बारे में बता देता हूं, इनके स्टार्टिंग रेट के साथ। तो सबसे पहला Submersible Pump है क्रम्पटन का, बहुत ही अच्छी कंपनी है जिसका स्टार्टिंग प्राइस बानवे सौ रुपए से स्टार्ट हो जाता है। सेकंड है किर्लोस्कर पंप, जिसका स्टार्टिंग प्राइस भी अट्ठासी सौ रुपए से स्टार्ट हो जाता है। थर्ड है सीआरआई का Submersible Pump. अगर आप सीआरआई का Submersible Pump लेते हैं तो इसकी स्टार्टिंग रेंज आपको पड़ जाती है लगभग ग्यारह हजार रुपए तक। फोर्थ है जिंदल का Submersible Pump, ये ब्रांड भी काफी पॉपुलर है जिसकी स्टार्टिंग रेंज पांच हजार रुपए से शुरू हो जाती है। और फिफ्थ है V Guard का borewell पंप, जिसकी स्टार्टिंग रेंज पिचानवे सौ रुपए से शुरू हो जाती है। इनमें से आपको जो भी Submersible Pump लेना है आप वो ले सकते हैं अपने बजट के अकॉर्डिंग। इन पांचों ब्रांड्स के Submersible Pump काफी अच्छे हैं।
फोर्थ, अब अगर हम इसके दूसरे कंपोनेंट की कॉस्ट की बात करें तो नंबर वन, एक किर्लोस्कर कंपनी का पांच एचपी का Submersible Pump आपको पड़ेगा लगभग पैंतीस हजार पांच सौ रुपए तक। सेकंड, एक पांच एचपी का स्टार्टर बॉक्स आपको पड़ जाएगा अप्रोक्स पांच हजार रुपए तक। थर्ड है हमारी केबल वायर दो सौ फीट जो अप्रोक्स तेरह हजार रुपए तक आएगी, लगभग छियासठ रुपए पर मीटर के हिसाब से। फोर्थ, हमें चाहिए बोर पाइप बीस फीट के, जिसका खर्चा होगा लगभग बहत्तर सौ रुपए तक, एक पाइप नौ सौ रुपए तक पड़ेगा। फिफ्थ, हमारी सर्विस वायर आएगी थ्री फेस की इलेक्ट्रिकल पोल से स्टार्टर बॉक्स तक, लगभग पच्चीस सौ रुपए इसके लगा लो। गेट वाल्व और कुछ मिसलेनियस आइटम लगा लो दो हजार रुपए तक के, और जो इलेक्ट्रीशियन आएगा वह भी आपसे अपना खर्चा ले लेगा पच्चीस सौ रुपए तक। तो ये हमारे टोटल सामान और लेबर का खर्चा हो जाएगा लगभग सड़सठ हजार सात सौ रुपए तक। तो हमारी एक दो सौ फीट borewell की टोटल कॉस्ट हो जाएगी इक्विपमेंट की कॉस्ट के साथ borewell ड्रिलिंग की कॉस्ट प्लस इक्विपमेंट कॉस्ट को ऐड कर देंगे तो सत्ताईस हजार पांच सौ drilling cost प्लस सड़सठ हजार सात सौ सभी सामान की कॉस्ट is equal to पिचानवे हजार दो सौ रुपए। तो एक दो सौ फीट borewell करवाने पर हमारा खर्चा आ जाएगा लगभग पिचानवे हजार रुपए। और हाँ, ये खर्चा भी एक हजार से दो हजार रुपए ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि डिफरेंट लोकेशन पर थोड़ा बहुत रेट का डिफरेंस रहता है, लेकिन इससे कम कॉस्ट आपकी नहीं आने वाली एक दो सौ फीट का borewell कराने में, ये आप ध्यान में रख लीजिए। साठ, सत्तर और पिचहत्तर हजार में तो मतलब ही नहीं है। ओके फ्रेंड्स, अब मैं आपको borewell ड्रिलिंग कराते हुए कुछ जरूरी बातें बताना चाहूंगा जो आपके बहुत काम आएंगी। सबसे पहली बात, जब भी आप borewell के लिए बोरिंग करवाएं तो हमेशा अपनी जमीन के पास वाले किसानों और हाउस ओनर से जरूर इंक्वायरी करें पानी के लिए। सेकंड, कभी भी आप ज्यादा गहरी बोरिंग न करवाएं, इससे आपकी borewell कॉस्ट काफी बढ़ जाएगी, इसलिए कोशिश करें ऐसी जगह चुनने की जहां ऊपर ही पानी हो। थर्ड, बोरिंग करवाने से पहले अगर जरूरत है परमिशन लेने की तो एग्रीकल्चर ऑफिस से परमिशन वगैरह जरूर ले लें। फोर्थ, कभी भी आपको अपना borewell दूसरे borewell के बिल्कुल पास में नहीं रखना है, इससे कुछ दूरी बनाकर ही अपना borewell करवाएं। फिफ्थ, ग्राउंड पर किसी भी तरह की पानी की लीकेज नहीं होनी चाहिए। और नंबर सिक्स, जब आपको पानी का लेवल कम मिले तो ऐसे में आपको मोटर नहीं चलानी चाहिए, नहीं तो आपकी मोटर जल सकती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपको borewell करवाते हुए जरूर ध्यान में रखनी चाहिए। ओके फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में यहीं तक। उम्मीद करूंगा कि अब आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिल चुके हैं, और अगर फिर भी आपकी कोई समस्या क्वेरी है तो आप हमें कमेंट जरूर करके बताएं, आपको रिप्लाई जरूर दिया जाएगा। और आप हमें हमारे सोशल मीडिया ग्रुप्स पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, सभी ग्रुप्स के लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अपने चैनल My Engineering Support को सब्सक्राइब करके ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करें। ओके फ्रेंड्स, चलिए जल्द मिलता हूं हमारी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक और बेहतरीन जानकारी के साथ। तब तक के लिए विदा लेना चाहूंगा और वीडियो में यहां तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, have a nice day.